Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। गुड न्यूज़, खुशखबरी है साथियों, वो भी उत्तर प्रदेश से फिर से एक नई वैकेंसी ने दस्तक दी है। यूपी में असिस्टेंट प्रोफेसर की नई वैकेंसी और टोटल पोस्ट आपके लिए है 356 और सभी पोस्ट परमानेंट है। हालांकि ये पदों की संख्या बढ़ भी सकती है। फिलहाल आप 356 को लेकर टारगेट बनाएं। एग्जाम बेस्ड सिलेक्शन है, पीएचडी नॉट मैंडेटरी, यानी पीएचडी वाले जो मेरिट में बाजी मार लेते हैं, यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं होगी। UPPSC Uttar Pradesh public service commission के माध्यम से होगी नियुक्ति, यानी आयोग के माध्यम से ये भर्ती है। तो बहुत इसमें कोई डाउट नहीं कि परमानेंट पोस्ट है, बहुत ही शानदार पोस्ट है और कह सकते हैं कि आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का एक और शानदार मौका यूपी से मिल रही है। तो चलिए इस न्यूज़ को पूरी तरह कवर करते हैं। ये देखिए आपका है फ्रॉम जागरण डॉट कॉम से के माध्यम से ये न्यूज़ मैं आप सभी के बीच दे रहा हूँ। जागरण डॉट कॉम के माध्यम से ये न्यूज़ आप सभी के बीच है, जहाँ पे आप देख सकते हैं सरकारी नौकरी का सुनहरा मौका, असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर निकली वैकेंसी, असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर निकली वैकेंसी। और चलिए देखते हैं पूरा न्यूज़ क्या है। राजकीय महाविद्यालयों के लिए कुछ महीने पर 128 असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती हुई है, ये भर्ती हो चुकी है और उन चयनितों के लिए कॉलेज में आवंटित कर दिया गया है। इस भर्ती के बाद 171 जो राजकीय स्नातक और स्नातकोत्तर महाविद्यालय है, जो कॉलेज है, वहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर के 745 पदों पर भर्ती होगी, जिसकी इस पर मैंने पहले भी वीडियो बनाया था कि 745 पदों पर भर्ती होगी। लेकिन अभी क्या हुआ है, सिर्फ 356 पदों पर ही होनी है। इसको दो फेज में बांट के वैकेंसी को करने वाली है और 356 पदों के लिए अधियाचना आयोग को भेजा जा चुका है, यानी यूपीपीएससी को ये अधियाचना भेज दिया गया है। बाकी 389 रिक्त पदों को भी जल्द ही भरा जाएगा। टोटल पदों की संख्या कितना, 745, तो उतने पूरे को, पूरे सीट को फुलफिल करना है। लेकिन फिलहाल इतने का अधियाचना चला गया है, तो अभी हम लोग इसी को टारगेट बनाएंगे। जैसे ही नेक्स्ट वैकेंसी आएगी उसके बारे में भी मैं बताने का प्रयास करूंगा। इसके साथ ही टोटल वैकेंसी भी आ सकती है, हो सकता है अगर विलंब हो जाए तो टोटल वैकेंसी को भी इसमें ऐड कर दिया जाए। तो पूरा न्यूज़ को कवर करते हैं। प्रयागराज और ये जागरण डॉट कॉम से न्यूज़ है। राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के 356 पदों पर भर्ती होगी। इन पदों पर भर्ती के लिए उच्च शिक्षा निदेशालय ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी UPPSC को अधियाचना भेज दिया है। आने वाले दिनों में इन पदों पर भर्ती के लिए आयोग से विज्ञापन जारी किया जाएगा। यूपीपीएससी से राजकीय महाविद्यालयों के लिए कुल कुछ महीने पर, और ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि बाकी इतने पोस्ट वैकेंट है, इतने पे नियुक्ति होनी है, इसलिए अधियाचना आयोग को नहीं भेजा गया है ना। यहाँ पे क्या है, बाकी तीन सौ नवासी रिक्त पदों की सूचना उच्च शिक्षा निदेशालय को मिली है।
उच्च शिक्षा निदेशालय को ये सूचना मिल चुकी है कि बाकी 389 पोस्ट अभी भी वैकेंट हैं। 745 में 356 का गया है, बाद बाकी 389 के बारे में उच्च शिक्षा निदेशालय के पास ये इन्फॉर्मेशन है कितनी खाली है। हालांकि अधियाचना कितनी गई है, 356, इसीलिए अधियाचना आयोग को नहीं भेजा गया। इन रिक्त पदों का भी अधियाचना भेजा जाएगा तो पदों की संख्या बढ़ सकती है, यानी अगर इनका भी भेज दिया तो पदों की संख्या कितनी हो जाएगी, 745। तब तो आपके कह सकते हैं, कह सकते हैं कि बल्ले बल्ले सभी स्टूडेंट्स की। और 745 पद काफ़ी पद होते हैं साथियों, यूपीएससी के माध्यम से नियुक्ति होगी। वैसे टोटल यहाँ पे लिखा रहा है असिस्टेंट प्रोफेसर के 3160 पद सृजित हैं, फिलहाल 745 अभी खाली है। तो जैसे ही इसके बारे में आगे इन्फॉर्मेशन आती है आप सभी के बीच सबसे पहले सूचना Exam Fighter No 1 पर इसी चैनल के माध्यम से मिलेगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आप भी इस वैकेंसी का वेट कर रहे होंगे और इस वैकेंसी का बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे, क्योंकि विज्ञापन संख्या 51 उधर फंसा हुआ है। लेकिन सबसे अच्छी बात है क्या, जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से जितनी नियुक्तियां होनी है, जितने असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती होनी है, उस पर कोई रोक टोक नहीं है, ये चलता रहेगा। यूपीपीएससी का काम चलता रहेगा। हालांकि यूपीएचएससी को कह सकते हैं कि एक तरह से उनको उनका पावर ख़त्म हो गया है, उसे डिजॉल्व कर दिया गया है, नया आयोग बनाया गया है, वो यूपीएचएससी के लिए है, लेकिन यूपीपीएससी कायम है और ये अपनी नियुक्ति प्रक्रिया चलाते रहेगी। ये वैकेंसी होगा यूपीपीएससी के माध्यम से होगी, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से होगी। विज्ञापन संख्या 51 उधर फंसा हुआ है, इधर अगर इस पर आगे नियुक्ति प्रक्रिया बढ़ जाती थी बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि जो असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं उनके लिए संजीवनी बूटी का काम करेगी और उन्हें कह सकते हैं एक बार फिर से अपने आप को रिचार्ज होने का मौका मिलेगा, अपने आप को प्रिपरेशन में मन लगाने का एक तो शान-, शानदार मौका है। और उम्मीद करता हूँ कि आप अपने प्रिपरेशन पर ध्यान देंगे और जैसे ही यहाँ भी मौका मिलता है आप उसे कैश करने का कोशिश करेंगे। Thank you, धन्यवाद, have a nice day to all. साथियों एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल बटन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले नेक्स्ट सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप खुद को अपडेट रख सके। इसके साथ ही सिर्फ इन नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी नहीं बल्कि समुचित गाइडलाइन प्रिपरेशन भी यहाँ पर कराई जाती है बिल्कुल मुफ्त में। Thank you, धन्यवाद।